हेलो एवरीवन तो क्वेश्चन में हमको बोला है इंटीग्रेशन हमको करना है one to three greatest integer of x square minus two x minus two d x है ओके तो ग्रेटेस्ट इंटीजर के अंदर एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है हमारे पास में, इसका हमको क्या करना है इंटीग्रेशन करना है वन टू थ्री में। तो सबसे पहले हम ये चेक कर लेते हैं कि इसका ग्राफ कैसे बनेगा ओके ये मैंने अप्रॉक्सीमेटली एक बार ग्राफ बनाया है, अब ये कैसे बना है ये मैं इसको समझा देता हूँ थोड़ा ओके तो सबसे पहले तो ये ग्राफ हमारे पास एक क्या है पैराबोला बनेगा तो ये ऊपर तक जाएगा इनफाइनाइट तक ओके तो एक्स स्क्वायर एंड यहाँ से हो जाएगा minus two x and minus two is equal to zero है ओके सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं, ये हमारे पास पॉलिनोमियल है तो इस पॉलिनोमियल के लिए ये सबसे पहली बात मिनिमम कहाँ होगा, सबसे पहले ये चेक कर लेते हैं। तो मैंने इसको सबसे पहले एफ एक्स लिखा तो एफ डैश एक्स किया तो ये किसके इक्वल आ जाएगा, टू एक्स माइनस टू बनेगा और इसको इक्वल टू जीरो किया तो एफ डैश एक्स अगर जीरो के इक्वल आ रहा है इट मीन्स यहाँ से एक्स का वैल्यू कितना बनेगा, वन बनेगा। तो एक्स का वैल्यू वन पे क्या देगा, ये मिनिमम वैल्यू देगा ओके तो x is equal to one जो होगा ओके उस पर ये मिनिमम वैल्यू देगा, ये वाला मिनिमम पॉइंट होगा x is equal to one पे ओके ये बन गया। अब इसके बाद में हम चेक कर लेते हैं कि इसकी मिनिमम वैल्यू होगी क्या। तो एफ ऑफ वन चेक किया ओके तो एफ ऑफ वन रखा तो one minus two and minus two ये कितना हो जाएगा, माइनस थ्री। तो हमने देखा माइनस थ्री यहाँ पे क्या आ रही है, इसकी मिनिमम वैल्यू आ रही है। तो अब अगर मैं इसको ग्रेटेस्ट इंटीजर लेता हूँ तो यानी कि इस ग्रेटेस्ट इंटीजर किस पे ऊपर, किसके ऊपर लगा हुआ है, x square minus two x minus two पे लगा हुआ है। अब ध्यान से देखना, यहाँ पे अगर इसके ऊपर क्या लगा हुआ है, ग्रेटेस्ट इंटीजर लगा हुआ है, तो मैं बोल सकता हूँ जहां जहां y की वैल्यू चेंज होगी, सपोज यहाँ पे माइनस थ्री है, तो अगर जैसे ही यहाँ पे माइनस टू आएगी, ओके ये माइनस टू आ गई सपोज, तो माइनस टू और माइनस थ्री के बीच में अगर मैं वैल्यू कोई भी मेरी आती है इस फंक्शन की, यानी कि इस क्वाड्रेटिक फंक्शन की कोई भी वैल्यू आती है, तो उस पर जो वैल्यू मिलेगा वो हमको ग्रेटेस्ट इंटीजर लगाने के बाद में वो कितना मिल जाएगा हमको, जस्ट ये क्या मिल जाएगा, थ्री बन जाएगा ओके माइनस का थ्री बन जाएगा ओके। सिमिलरली अगर मैं मान लो सपोज माइनस वन देखता हूँ तो माइनस वन पे जो वैल्यू होगी, देखो ये जो क्वाड्रेटिक फंक्शन है हमारे पास में, यानी कि एफ एक्स, एफ एक्स की वैल्यू जब माइनस वन होगी ओके, माइनस वन से माइनस टू के बीच में पूरा का पूरा वैल्यू किस पे शिफ्ट हो जाएगा, ये शिफ्ट हो जाएगा हमारे पास माइनस टू पे, एंड then ये जीरो जो है ओके, तो वाई की वैल्यू जीरो, तो y की वैल्यू जीरो पे ये जो पूरा का पूरा वैल्यू होगा वो शिफ्ट हो जाएगा कहाँ पे, वन पे, माइनस वन पे शिफ्ट हो जाएगा। और उसके बाद में हमको कहाँ तक जाना है, देखो हमको जाना है थ्री तक। तो सबसे पहले हम ये पॉइंट्स फाइंड आउट कर लेते हैं कि कहाँ कहाँ ये, जैसे माइनस टू कहाँ बन रहा है, तो ये भी हमको चेक करना होगा यहाँ पे। तो हमने क्या किया, सबसे पहले y की वैल्यू जो है वो माइनस टू कब हो रही है ये चेक करते हैं। तो x square minus two x minus two, ये माइनस टू कब हो रहा है, हमने इसको चेक किया तो ये कितना बनेगा, देखो ये हमने चेक किया तो minus two x square minus two x is equal to zero बनेगा। एक्स को हमने कॉमन ले लिया, x minus two is equal to zero, तो हम बोल सकते हैं x is equal to zero और x is equal to two पे ऐसा हो रहा है। तो हमने बोला कि x की वैल्यू जब टू होगी ओके तब हमारे पास में ये वैल्यू कितना जाएगा? माइनस टू जाएगा। अब ये हम चेक कर लेते हैं कि माइनस वन कब जाएगा इसका वैल्यू तो y का वैल्यू माइनस वन कब जाएगा ये भी चेक कर लेते हैं। तो ये वाला पॉइंट हमको चेक करना होगा इसके लिए। तो हमने बोला कि जब y का वैल्यू माइनस टू कब जाएगा, x square minus two x minus two is equal to minus one, ये कब जाएगा हमको ये चेक करना है, ओके। तो इसके लिए हमने इसके इक्वल रख दिया y का वैल्यू, तो x square minus two x and ये हो जाएगा minus one is equal to zero, quadratic formula लगाया, minus two plus minus root under b square और यहाँ से माइनस माइनस प्लस का four a c divided by यहाँ से कितना हो जाएगा, टू ए हो जाएगा, ओके। तो two plus minus two root two divided by two, तो हमने देखा यहाँ पे टू और ये हो जाएगा प्लस का रूट टू टाइम्स, ओके, क्योंकि हमको तो पॉजिटिव वाला ही चाहिए, नेगेटिव वाला इधर की तरफ कट करेगा, ओके, वो अलग आ जाएगा, लेकिन हमको तो अभी पॉजिटिव वाला चाहिए, तो हमको पॉजिटिव वाला चाहिए तो ये वन बनेगा, sorry, okay, one plus root two, क्योंकि टू से हम कैंसिल आउट करेंगे तो वन प्लस रूट टू बनेगा, तो ये वन प्लस रूट टू वाला मिल गया पॉइंट। अब ये वाला जो पॉइंट होगा जहां पे ये इसकी वैल्यू जीरो हो जाती है, वाई की वैल्यू जीरो कहाँ होगी, जब हम इसको जीरो के इक्वल कर देंगे तो x square minus two x minus two ये जीरो कब होगा ये भी चेक कर लेते हैं, तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा इसके लिए, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगाया, ओके, तो minus b plus minus root under b square minus यहाँ से कितना हो जाएगा माइनस माइनस प्लस का फोर ए सी ये एट हो जाएगा डिवाइडेड बाई टू बनेगा, तो यहाँ पे टू प्लस माइनस यहाँ से रूट ट्वेल्व बनेगा, तो रूट ट्वेल्व को हम लिख सकते हैं टू रूट थ्री लिख सकते हैं और डिवाइडेड बाई टू बन जाएगा, okay, this is equal to यहाँ से बन जाएगा one plus minus root three, यानी कि हमको प्लस वाला लेना है तो वन प्लस रूट थ्री आ जाएगा। तो हम बोलेंगे एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये वाली वैल्यू आ जाएगी one plus root three, okay. अब वन प्लस रूट थ्री ये वाला पॉइंट बन गया, ये वाला पॉइंट पे एक्स की वैल्यू हो गई वन प्लस रूट थ्री, यानी कि वन प्लस रूट थ्री। देखो इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ एक्स की वैल्यू वन से अगर टू तक रखूंगा तो सारा का सारा वैल्यू जो है ग्रेटेस्ट इंटीजर का वैल्यू जो बनेगा वो कितना बनेगा, माइनस थ्री बनेगा। अब टू से अगर वन प्लस रूट थ्री तक अगर वैल्यू रखूंगा तो सारा का सारा वैल्यू किस पे शिफ्ट हो जाएगा, माइनस टू पे शिफ्ट हो जाएगा। और अगर मैं वन प्लस रूट टू से वन प्लस रूट थ्री तक वैल्यू रखता हूँ तो सारा का सारा वैल्यू माइनस पे वन पे शिफ्ट हो जाएगा। एंड उसके बाद में अब ये वन प्लस रूट थ्री है, ये भी थ्री से तो लेस ही है, तो हमने थ्री पे चेक किया कि हमारे पास एक्स का वैल्यू अगर मैं थ्री रखता हूँ तो वाई का वैल्यू कितना मिलता है मुझे, तो हमने एक्स का वैल्यू थ्री रखा, ओके, तो एक्स का वैल्यू थ्री रखा तो एफ ऑफ थ्री का वैल्यू फाइंड आउट किया, तो यहाँ पे थ्री थ्री का कितना हो जाएगा नाइन, और ये हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा सिक्स एंड ये हो जाएगा माइनस टू, ये हो जाएगा वन। तो हमने बोला कि वन बनेगा y का वैल्यू, ओके, जब x का वैल्यू कितना होगा हमारे पास थ्री होगा तो y का वैल्यू कितना बनेगा वन। तो ये पूरा का पूरा जो फंक्शन है यहाँ से जीरो टू वन के बीच वाला, ये पूरा का पूरा शिफ्ट हो जाएगा कहाँ पे, इसके सारे की वैल्यू क्या हो जाएगी, ग्रेटेस्ट इंटीजर तो हमको पता ही है कि ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या देता है। अगर हम माइनस थ्री से माइनस टू तक ले रहे हैं तो वो माइनस थ्री देगा, माइनस टू से माइनस वन तक ले रहे हैं तो माइनस टू देगा, और माइनस वन से जीरो तक ले रहे हैं तो माइनस वन देगा। इसीलिए इसी तरीके से हम अगर जीरो टू वन तक ले रहे हैं, इसका वैल्यू वाई का वैल्यू जीरो टू वन तक ले रहे हैं तो हमारे पास वैल्यू कितना आ जाएगा, जीरो बन जाएगा, ओके। तो ये हमने डेफिनेशंस में इसको क्या कर लिया, ग्राफ बना लिया सबसे पहले, ओके। तो मैंने बोला यहाँ पे तो कितना हो गया, y का वैल्यू माइनस थ्री हो गया, यहाँ पे माइनस टू हो गया, यहाँ पे माइनस वन हो गया। तो अब हम क्या कर सकते हैं, इस इंटीग्रेशन को आ, डिवाइड कर सकते हैं ओके कितने लिमिट्स में वो देख लेते हैं ओके तो यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले होगा वन टू थ्री यहाँ पे एक्स स्क्वायर क्वेश्चन था हमारे पास में x square minus two x minus two यहाँ पे ये डी एक्स बनेगा। तो हमने इसको सबसे पहले ब्रेक किया वन टू टू में ओके तो ये हमारे पास में सबसे पहले देखो x का वैल्यू वन से टू तक जो डेफिनेशन है, जो वैल्यू है वो हमारे पास कितनी आ रही है? माइनस थ्री आ रही है ओके तो वन से टू तक वैल्यू आ रही है कितनी? माइनस थ्री और ये d x plus two to one plus root two okay two to one plus root two में ये वैल्यू कितनी आ रही है हमारे पास? ये वैल्यू ये वाली जा रही है तो ये कितना आ रहा है? माइनस टू आ रहा है ओके तो minus two d x plus one plus root two से वन प्लस रूट थ्री यहाँ पे हो जाएगा, अगली बार क्या जाएगा? माइनस वन चला जाएगा यहाँ पे, ओके? तो ये मैंने बोला minus one d x and plus यहाँ पे वन प्लस रूट थ्री से और ये कितना जा रहा है? वन तक, ओके? तो वन प्लस रूट थ्री से, sorry, one plus root three से हमारे पास कितना जा रहा है? थ्री तक जा रहा है, okay? One plus root three से थ्री तक जा रहा है, ओके? ये कितना जा रहा है? ज़ीरो डी एक्स, ओके? तो ये इंटीग्रेशन को हमने पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, ओके? तो इसकी वैल्यू जो बनेगी वो क्या क्या बनेगी अभी हम चेक कर सकते हैं। तो देखो सबसे पहले तो यहाँ पे माइनस थ्री है तो माइनस थ्री को तो बाहर ले लिया तो टू माइनस वन बना, एक्स बनेगा इसका, okay integration. Then minus two को हमने कॉमन ले लिया, यहाँ पे कितना हो गया one plus root two minus two बन गया, ओके ये बन गया प्लस, यहाँ से कितना हो गया माइनस वन कॉमन ले लिया, यहाँ पे हमारे पास वैल्यू कितना बन गया वन प्लस रूट थ्री और माइनस यहाँ से हो जाएगा one plus root two, okay तो वन माइनस ये रूट टू हो जाएगा एंड प्लस यहाँ पे ज़ीरो बन गया ये, दिस is equal to ये बन जाएगा माइनस का थ्री एंड ये हो जाएगा, ये बन जाएगा माइनस का, ये माइनस का टू रूट टू एंड ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस का, ये बन जाएगा हमारे पास में टू, ओके तो ये प्लस का टू बन जाएगा, क्लियर। एंड ये बन जाएगा माइनस वन और इसका मल्टीप्लिकेशन रहेगा किसके साथ, वन से वन कैंसिल आउट हो गया, root three and minus root two बनेगा, okay. So this is equal to minus three minus two root two plus two and minus root three and minus minus plus का रूट टू बनेगा। तो यहाँ से हमने बोला एक तो हो जाएगा माइनस वन, एक हो जाएगा माइनस रूट टू, एक माइनस रूट थ्री, ये हमारा क्या होगा, इसका वैल्यू होगा, ये हमारा आंसर होगा, ओके थैंक यू.